प्रिये विद्यार्थियों आगामी 6 अप्रेल से होने वाली आपकी परिक्षाओं के लिए मैं आप सभी को शुब कामनाय देती हूँ, आशिरवाद देती हूँ, हमारे प्रधान मंतरी भी परिक्षा पे चर्चा करते हैं, हम समझ सकते हैं कि परिक्षा आने वाली हैं, इसलिए आप सब किन मनोभावों स गुजर रहे होंगे, निश्चेत रूप से मुझे आशा है कि आपने बहुत अच्छे से अपनी तयारी की होगी, लेकिन सिर्फ कुछ शब्दों के द्वारा, कुछ लिखे हुए, पन्नों के द्वारा अगर मुल्यांकन हो और उसी के द्वारा आपके जीवन की राह निकल इसके साथ साथ भाषा है, समाजविज्ञान है, गणित है, इन सभी विश्यों में आपने जिस प्रकार से मेहनत की है, पढ़ाई की है, वो आपके भविश्य की दशा और दिशा के निर्देशन में निश्चित रूप से लाबदायक होगी, आप किस तरीके से विवसाय हमारा करिकुलम, हमारा पाठिकरम आपके लिए लाबप्रद होगा, बस आत्म विश्वास को बनाये रखना है, जो आप पढ़े, उसको शांती पूर्वक मनन और चिंतन करें, भारतिय ज्यान परम पर आके कोर्स आप पढ़ते हैं, भार्षाओं में हमने भारतियता को लान परिणाम की आप चिंता बिलकुल ना करें, भे मुक्त होकर खुले मन से परिक्षा दीजिए, पांच वर्ष का आपका रेजिस्ट्रेशन होता है, दो बार बोड की परिक्षा होती है, नंबर कम भी आए तो कोई बात नहीं, ओन डिमांड परिक्षा आप देते हैं, जब त खुला सिस्टम, open and distance mode पे आपको भारत सरकार के अंतरगत ये स्वाहित शासी संस्था देती है, आप हमारे proud learner हैं, तो निश्यतरोप से इस गर्व को बनाये रखिए, आत्मिश्वा से परिक्षा दीजिए, सफल होईए, और N.I.O.S. के पूरे शिक्षक मंडल से ही, जो यह झाल